हेलो फ्रेंड्स वैलकम टो मैं किचेन माला किचेन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आज देखिए मैं शिम्ला मेच और आलू की सबजी लेगे आई हूं यह बहुत ही जटपट और कम इंगियेंस के साथ बनने वाली सबजी है और गौहती टेस्टी है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो अब हम सबसे पहले गयस को अन कर लेंगे और इसमें सरसो का तेल डालेंगे सरसो के तेल को हम अच्छे से गरम कर लेंगे यहां पर मैंने एक बड़ा चमर सरसो का तेल लिया है तेल अभ हमारे एकदम गरम हो चुका है अब हम इसमे रसन और हरी मिर्ची डालेंगे और इसको हम थोड़ा भूल लेंगे अब हम इसमें कटे हुए प्यास डाल देंगे प्यास को भारी काथ लेना है या मैंने चारी मीडियम साइज का प्यास लिया है अब हम इस प्याज को भी थोड़ा सुनायरे होने तक भून लेंगे प्याज को जादा नहीं भूनना मीडियम भूनना है प्याज हमारे एकदम बढ़िया से भून चुका है अब हम इसमें शिम्रे मिर्च डाल देंगे शिम्लाय मिर्च को हमने पतला पतला काट लिया है यहाँ पर मैंने 500 ग्राम शिम्लाय मिर्च लिया है अब हम इसमें कटेवे आलू डाल देंगे आलू को हमने पतला पतला काट लिया है यहाँ मैंने 3 मीडियम साइज के आलू लिया है अब इसमें हम अपने स्वाधनों सा नमक डाल देंगे और एक छोटा चम्मच हल्दीगा डाल देंगे और इन सब को हम अच्छे से मिला लेंगे सबजी को अच्छे से मिलाने के बाद इसको हम ढग देंगे और 15-20 निट के लिए पकाएंगे इसमें हम किसी प्रकाय का पानी एड नहीं करेंगे और शिमला मिच के पानी से ही ये सबजी पक जाएगी फ्लेम को हम एकदम लो पर रखना है सबजी हमारी एकदम बहुत बढ़िया से पक चुकिए अब हम इसमें मसाले डालेंगे मसालों में हमने सबसे पहले पिसावा मसाला डाला है एक चमच ये मेरा होममेड मसाला है आप किचन किंग मसाला भी ढाल सकते हैं उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब इसमें हम एक चमच कसुरी मेति डालेंगे और एक छोटा चमच अमचूर पाउडर डालेंगे इसमें हमने टमाटर नहीं डाला इसके जगे हमने अमचूर पाउडर डाला है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है अब हम सबजीओ का अच्छे से मिला लेंगे ताकि सबजीओ में मसालों का टेस्ट अच्छे से आ जाए अब सबजीओ का हम फिर से धक देंगे और 5 मिट के लिए फिर पका लेंगे ताकि मसालों का टेस्स सब्जियों में अच्छे से आ जाए अब हमारी सब्जी बन गए बिल्गुल तैयार हैं देखिए कितना अच्छा लग रहा है बहुत अच्छी खुश्भू भी आ रही है आप इसको पराठे रोटी पूरी सब के साथ इंजोई कर सकते हैं तो चलिए अ बहुत टेस्टी है अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में बाई